नमस्कार दोस्तों तो आज का हमारा टॉपिक है what is running feet और इसे किस तरह से कैलकुलेट करते हैं। अगर आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो मैं आपको दावे के साथ बता सकता हूँ कि ये कॉन्सेप्ट आपको समझने में बहुत आसानी होगी। तो बेसिकली रनिंग फीट इस नाम में ही सब कुछ है, ये बहुत ही आसान है। रनिंग फीट जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में आर एफ टी इस तरह से लिखते हैं, इसका इस्तेमाल कंस्ट्रक्शन रिलेटेड फील्ड में और अदर फील्ड में भी बहुत प्रमाण में होता है। बहुत सी चीज़ों में इसका इस्तेमाल होता है, जैसे कि आपको वायर लेते समय या फिर रेसेस की railing, pipes, kitchen trolley etcetera, इस तरह की बहुत सी चीज़ों में रनिंग फीट का इस्तेमाल होता है। सिर्फ दो एग्जाम्पल के थ्रू देखेंगे कि क्या होता है रनिंग फीट और इसे किस तरह से आपके रेट के साथ मल्टीप्लाई करते हैं। तो रनिंग फीट में बेसिकली होता यह है कि जो कोई भी आपका डिस्टेंस या फिर जो कोई भी आपकी लेंथ है उसे आप फीट में मेजर करते हो और उसे बाद में आप मल्टीप्लाई करते हो आपके रेट से। फॉर एग्जाम्पल के आप मान के चलिए आप दुकानदार के पास गए किसी वायर के और उनके पास से 25 फीट की अगर आपने वायर मांगी तो दुकानदार आपको 25 फीट की वायर कट करके देगा और मान के चलिए उस वायर का रेट हमने पचास रुपये पकड़ा है, तो हम क्या करते हैं बेसिकली 25 मल्टीप्लाई 50 is equal to one thousand two hundred and fifty rupees, इतनी उसकी कॉस्ट हुई। तो ये 25 जो था वो 25 रनिंग फीट उसने वायर आपको कट करके दी थी। वायर की जितनी भी लेंथ हमने ली है उसे हमने फीट में लिया है, इसीलिए वो रनिंग फीट में कंसिडर हो गई। उसके बाद में हम दूसरा एग्जांपल देखेंगे। अगर क्या हो, अगर रूम का साइज आपका बारह बाय बारह हो और आपको उसकी skirting की लेंथ निकालनी है रनिंग फीट में, तो क्या करेंगे आप? बारह बाय बारह करेंगे? नहीं, ये गलत आंसर है। इसके लिए आपको क्या करना है, रनिंग फीट में आपको square feet की तरह दो बाजू को मल्टीप्लाई नहीं करना है, बल्कि इसके लिए आपको रूम का साइज अगर बारह बाय बारह है, इसका मतलब उसकी दूसरी दो बाजू भी बारह है, तो आप क्या करेंगे, बारह प्लस बारह प्लस बारह प्लस बारह is equal to forty eight, ये आ गया आपका रनिंग फीट। मैं जानता हूँ इसमें आपका डोर का डिडक्शन होगा, पर हमने एग्जांपल समझने के लिए हम इसमें कोई डिडक्शन नहीं करेंगे। तो जो कोई भी है आपका रेट, मान के चलिए आपने दस रुपये रेट पकड़ के चले हैं, तो forty eight multiply ten is equal to four hundred and eighty rupees. तो इतना आसान होता है। आपको डिस्टेंस जो कोई भी आपकी लेंथ है उसे फीट में लेना है और उसे मल्टीप्लाई करना है जो कोई भी आपका रेट हो उससे, तो आ जाता है आपका रनिंग फीट। इससे आप रनिंग मीटर में भी वैसे उसी तरह से होता है, सिर्फ उसके मेजरमेंट जो होते हैं वो मीटर में होते हैं और रनिंग फीट में जो मेजरमेंट होते हैं वो फीट में होते हैं। तो ये बेसिक सा एक डिफरेंस है इन दोनों के बीच में। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको वीडियो समझ में आ गया होगा और वीडियो पसंद आएगा तो इसे लाइक कीजिए और मैंने जैसे आपसे कहा इसी तरह के वीडियोस के लिए construction Zone चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और आपके कोई सुझाव हो तो आप डेफिनेटली कमेंट कर सकते हैं। आप चाहते हो किसी टॉपिक के रिलेटेड वीडियो बना तो आप नीचे बिल्कुल कमेंट कर सकते हो। आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जिससे उन्हें भी पता चल सके। साइट पर जब भी आप जाएंगे तो आप नीचे कमेंट करके बताइए कि आप कौन-कौन सी चीज़ें रनिंग फीट में मेजर करते हो। यही था दोस्तों आज का वीडियो। धन्यवाद।